दोस्तो सावन के अंतिम सोमवार की पूजा का लाब 19 अगस्त दिन सोमवार का दिन बेहद खास रहने वाला है क्योंकि इस दिन सावन का अंतिम सोमवार, रक्षा बंधन और सावन पूर्णिमा का पर्व भी है साथ ही सावन के महीने का समापन भी सोमवार के दिन ही हो रहा है इस दिन शोभन योग, रवी योग, गजकेसरी योग सहित, कई शुभ योग एक साथ बन रहे हैं इस शुभ योग में भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा करने और राखी बांधने से सभी ग्रहों का शुभ प्रभाव प्राप्त होता है और आशीरवाद भी बना रहता है साथ ही पूजा से उत्पन होने वाली सकारात्मक उर्जा, मन और शरीर को शुद्ध करती है और शांती प्रदान करती है सावन सोमवार का व्रत अन्य सभी व्रतों से बेहत फलदाई, सम्रिध्य और खुशहाली देने वाला माना जाता है अविवाहित लोग अगर इस दिन व्रत करते हैं, उनके विवाह होने की संभावना बनती है और लंबी आयू का वरदान भी प्राप्त होता है साथ ही परिवार में सभी की सेहत अच्छी रहती है और लोगों को प्रकृती से जड़ने का अनुभव भी प्राप्त होता है इसी तरह के वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें एवं शेयर करना ना भूले धन्यवाद